आज की ये कहानी है एक तांगे वाले के बेटे की, जिसका जन्म होता है भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में, और आप देखते हैं कि एक बाहुबली के रूप में और फिर एक राजनेता के रूप में अपनी पहचान बनाता है। और मुझे लगता है कि आप लोग इसका नाम समझ गए होंगे और इसे आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। इसका नाम है अतीक अहमद। और कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। इसके आप देखिए पत्नी दिखाई दे रही है और इसके बेटे भी आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। अगर हम लोग उत्तर प्रदेश की बात करें ना, तो आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजनीतिक दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप देखेंगे विधानसभा में यहाँ 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और अगर आप लोग प्रधानमंत्री की सूची उठा के देखेंगे ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से निकल के आए हुए हैं। और ऐसा कहा जाता है राजनीतिक पंडितों के द्वारा कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और अतीक के अगर गुनाहों की लिस्ट हम लोग देखें ना, तो हमेशा आप देखिए अपने गुनाहों के कारण चर्चा में बना रहता है। उससे कतई कम उसकी सियासी उपलब्धियां नहीं है। वह माफिया है, गैंग लीडर है, हिस्ट्री शीटर है, बाहुबली है, दबंग है, और तो साथ ही आतंक का दूसरा नाम भी है। लेकिन इनके सबके बावजूद पांच बार विधायक और एक बार उसने फूलपुर सीट से सांसदी का चुनाव भी लड़ा है। और एक बात आप लोगों को यहां बता दूं, कई लोग इसे बहुत अच्छा भी मानते हैं, इसमें भी दो राय नहीं होना चाहिए। और मुझे लगता है कि ऐसा होता भी है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस तरह के पद पर किसी पर आप होते हैं तो आप देखते हैं कि आपको पसंद करने वाले भी लोग होते हैं, आपको नापसंद करने वाले भी लोग होते हैं। तो दो तरफा एक, एक तरह से जो आप देखते हैं ना सिक्के के दो पहलू, तो उसी तरह के रहते हैं। लेकिन जहां से कभी देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू लोकसभा का चुनाव लड़ते थे, डर, आतंक और दबंगई के बावजूद अतीक के खिलाफ 100 से ज्यादा आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। लेकिन ज्यादातर मामले में सिस्टम उसके इशारे पर कुछ इस तरह नाचता है कि आज तक उसे एक भी मामले में सजा नहीं हो पाई है। और अतीक की हनक और भौकाल का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि हाईकोर्ट के 10 जजों ने उसके मुकदमों की सुनवाई से खुद को अलग कर लिया था। तो ये आप लोग डर कह लीजिए, भय कह लीजिए आप लोग। और आप सभी जानते हैं कि अदालतें आपकी सबूतों के आधार पर चलती है, और जब सबूत ही नहीं मिलेंगे तो कहां से क्या आगे बढ़ेगा।
mafia अतीक अहमद के आतंक की अगर हम लोग बात करें तो उमेश पाल शूटआउट केस के बाद हाईकोर्ट ने एक फैसले में टिप्पणी करते हुए लिखा है कि ऐसा लगता है कि प्रयागराज के कुछ इलाकों में अब भी कानून का नहीं बल्कि अतीक का राज चलता है और इन इलाकों में खाकी का नहीं बल्कि अतीक का इकबाल बोलता है। चार साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने तख्त तल्ख टिप्पणियां के साथ उसे यूपी से बाहर की जेल में रखने का आदेश दिया था और अतीक के बारे में कहा जाता है कि वह इतना शातिर और खूंखार है कि अपराध से लेकर कारोबार और दबंगई से लेकर सियासत तक में जो भी उसके रास्ते आया उसका अंजाम चांद बाबा से लेकर उमेश पाल तक एक जैसा ही होगा। और योगी राज में जेल में रहते हुए वह अपहरण कराकर अगवा हुए शिकार को कैद खाने में बुलाकर उन, उनकी पिटाई करता था। आप सोचिए, जेल से बैठकर पूरा आप देखिए गैंग एक तरह से ऑपरेट कर सकता है और करता था। तांगे वाले के बेटा बना अपराध जगत का बादशाह, ये क्या बात है? ये आप देखते हैं कि एक तांगे वाले का अनपढ़ बेटा अतीक इतना महत्वाकांक्षी है कि पैसों की खातिर जुर्म की दुनिया में कदम रखने के बाद वह कुछ ही दिनों में अपराध जगत का बेताज बादशाह बन गया। आप देखेंगे दसवीं फेल है। अपने गुनाहों पर पर्दा डालने के लिए उसने सियासत को कवच के तौर पर इस्तेमाल किया और अपराध व राजनीति के दम पर करोड़ों नहीं बल्कि अरबों का आर्थिक साम्राज्य खड़ा कर दिया। और अतीक को गुनाहों की दुनिया इतनी पसंद आ गई कि उसने अब तक पूरे परिवार को इसमें शामिल कर लिया। वह खुद गुजरात की साबरमती जेल में बंद है तो छोटा भाई अशरफ यूपी की बरेली जेल में और बड़ा बेटा उमर लखनऊ जेल में बंद है तो दूसरा बेटा अली अहमद प्रयागराज की नैनी सेंट्रल जेल में है। और तीसरे बेटे असद पर हम उस उमेश पाल शूट आउट केस में ढाई लाख रुपए का इनाम घोषित है। तो पत्नी शाइस्ता परवीन फरार है और एहजम और अबान नाम के दो नाबालिग बेटे बाल संरक्षण गृह में है उसके। और आप देखिए हमारे देश की राजनीति में आप लोग अभी आंकड़े उठा के देखें ना तो ये अतीक अहमद की केवल कहानी नहीं है। अधिकतर विधायक और सांसद आपको दागी देखने को मिलेंगे, जिन पर आप देखिए बलात्कार के केस मामले चल रहे हैं। आप देखें कि हत्याओं के, डकैती के इस तरह के मामले हैं। लेकिन हमारे देश की परंपरा भी यही है कि जिस पर जितने ज्यादा केस होंगे, बैकग्राउंड उसका जितना हाई होगा, वो नेता बनने के चांस भी उसके उतने ही बढ़ जाते हैं। और अब आप बात करते हैं, आप देखेंगे माफिया अतीक के अतीक की, वह दौर था जब अपराधी सियासत की शतरंज बिसात पर मोहरे की तरह इस्तेमाल होते थे। वह नेताओं के लिए जान लेने व देने में कतई नहीं सकते थे। एक बात आप लोगों ने पुरानी मूवियां देखी होगी, एक नेताजी होते हैं, उनके पीछे चुनाव जितवाने के लिए गुंडे खड़े रहते हैं। आप देखते हैं कि बूथ कैप्चरिंग, लोगों को डराना धमकाना, इस तरह का काम रहता है। लेकिन फिर इन गुंडों के दिमाग में आने लगा कि अगर हम किसी को चुनाव जिता सकते हैं, नेता बना सकते हैं, कि खुद क्यों नहीं चुनाव लड़ सकते हैं। तो इन्होंने चुनाव में कदम रखा, चुनाव लड़ने शुरू किए और इसी को आप लोग अपराधी राजनीति का अपराधीकरण कहते हैं, यानी कि अब राज, राजनेता में अपराधी भी राजनीति में आ चुके।
लेकिन नब्बे के दशक की शुरुआत से पहले क्षेत्रीय पार्टियों की आसमान छू महत्वाकांक्षाओं ने अपराधियों को ही सत्ता में भागीदार बना दिया और जो क्रिमिनल एनकाउंटर से बचने व दूसरे दूसरे फायदों के लिए सत्ताधारी नेताओं की परिक्रमा करते नहीं थकते थे, वह खुद जनता के मुख्तार बनने लगे और क्रिमिनल्स के सफेद पोस्ट बनने और अपराध के राजनीतिकरण के बदलाव वाले उस दौर में सबसे चर्चित नाम प्रयागराज की अतीक अहमद का था। और जनता में आप देखिए, कोई कुछ भी कहिए आप लोग, जनता में एक तरह से इसकी पहुँच है। और आप देखिए, कई बार आपने देखा है कि चुनाव जेल में बैठकर भी चुनाव जीत जाना एक बहुत बड़ी बात होती है। मुख्तार अंसारी जेल में हमेशा आप देखिए रहा है और बाहर चुनाव लड़ा है, विधायक बनता रहा है। करीब अंठावन साल के अतीक अहमद के पिता हाजी फिरोज भी आपराधिक प्रवृत्ति के थे। वो तांगा चलाते थे। बेहद मामूली घर के हाजी फिरोज की माली हालत ऐसी नहीं थी कि वह अतीक समेत अपने दूसरी औलादों को बेहतर तालीम दिला सके। और पिता के नक्शे कदम पर चलने की वजह से अतीक के खिलाफ सन उन्नीस सौ तिरासी में जो पहली एफआईआर दर्ज हुई थी, वह उस वक्त उसकी उम्र महज 18 साल थी। और कुछ ही सालों में अतीक के गुनाहों की तूती बोलने लगी तो वह जिले की कानून व्यवस्था के लिए खतरा बनने लगा। अतीक और पुलिस में लुकाछिपी का खेल आम हो गया था। एक वक्त ऐसा भी आया था जब अतीक और उसके करीबियों पर पुलिस के एनकाउंटर में मारे जाने का खतरा मर, खतरा मंडराने लगा था। और आप देखिए बीएसपी में रहा है, अपना दल में रहा है और समाजवादी पार्टी में रहा है। अतीक का राजनीतिक करियर अगर आप देखें तो पुलिस एनकाउंटर से बचने के लिए अतीक ने सांप्रदायिक कार्ड खेला और उन्नीस सौ नवासी में यूपी हुए यूपी के विधानसभा चुनाव में इलाहाबाद वेस्ट सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर किस्मत आजमाई और उस दौर की हालत के चलते अतीक को चुनाव में कामयाबी भी मिल जाती है। वह माननीय विधायक भी बन जाते हैं। और आप देखें उन्नीस सौ नवासी के इस चुनाव में तत्कालीन पार्षद और अतीक जैसे ही आपराधिक छवि का चाँद बाबा भी मैदान में उतरा था। और अतीक को यह बात इतनी नागवार गुजरी कि वोटिंग के बाद नतीजे आने से पहले ही उसने रोशन बाग इलाके के कबाब पराठे की दुकान पर उसे अपने गुर्गों के साथ मिलकर गोली और बमों से मौत के घाट उतार दिया था। किसे? ये आप देखिए चाँद बाबा को। पहले चाँद बाबा का बड़ा रुतबा हुआ करता था इलाहाबाद में। इसके बाद वह वह इसी इलाहाबाद सिटी वेस्ट सीट से उन्नीस सौ नवा, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ छियानवे, दो हजार दो में लगातार जीत हासिल की उसने। पहला दो चुनाव वह निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर जीता, तीसरा चुनाव वह आजाद उम्मीदवार के तौर पर ही मैदान में उतरा, लेकिन सपा बसपा गठबंधन ने उसे अपना समर्थन दिया, उसके खिलाफ कोई प्रत्याशी नहीं खड़ा किया था। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ छियानवे में वह समाजवादी पार्टी के टिकट पर विधायक बनता है। 2002 में डॉक्टर सोनेलाल पटेल के अपना दल से 2002 के चुनाव के वक्त वह अपना दल का प्रदेश अध्यक्ष बना था और हेलीकॉप्टर से यूपी में कई जगहों पर प्रचार के लिए भी गया था। उसने अपने साथ अपना दल के दो और उम्मीदवारों को जीत दिलाई थी। फिर आप देखेंगे साल 2004 में फिर से वो सपा में न सिर्फ उसकी वापसी हुई बल्कि वह मुलायम सिंह यादव पा-, पार्टी से उस फूलपुर से सांसद भी चुना गया, जो कभी देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की सीट हुआ करती थी। फिर आप देखें 2004 में सांसद चुने जाने तक अतीक ने जिस भी चुनाव में किस्मत आजमाई उसे हर जगह कामयाबी मिली। और आप देखेंगे अगर आपको विधायकी का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और लोकसभा का सदस्य का चुनाव लड़ना है तब भी आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की सीमा यहाँ भी नहीं रखी गई है इसमें। फिर आप देखते हैं कि राजू पाल हत्याकांड के बाद अतीक अहमद का पतन होना, बर्बादी होनी शुरू होती है। एक घटना है 25 जनवरी साल 2005 की, प्रयागराज में एक ऐसी घटना घटी जो ना सिर्फ इतिहास बन गई बल्कि उसने अतीक और उसके परिवार, उसके परिवार के सियासी करियर को तबाह कर रखा है और रख दिया। इस घटना के बाद भी अतीक ने लोकसभा और विधानसभा के कई चुनाव लड़े, लेकिन हर एक चुनाव में नाकामी ही उसके हिस्से में आई। दरअसल सांसद बनने के बाद अतीक को विधानसभा की सदस्यता छोड़नी पड़ी और अतीक ने अपने इस्तीफे से खाली हुई सीट पर अपने छोटे भाई खालिद अजीम उर्फ अशरफ को सपा का टिकट दिलवा दिया। अशरफ के मुकाबले बीएसपी ने क्रिमिनल राजू पाल को टिकट दिया। दो बाहुबलियों की लड़ाई में अशरफ चुनाव हार जाता है और राजू पाल विधायक चुन लिया जाता है और विधायक बनते ही राजू पाल पर कई बार जानलेवा हमला होता है, क्योंकि आप देखिए अतीक अहमद के भाई को उसने हरा दिया था। 25 जनवरी 2005 को शहर के धूमनगंज इलाके में विधायक राजू पाल की दिन दहाड़े हत्या कर दी गई और विधायक की हत्या का आरोप अतीक और अशरफ पर लगा। इस मामले में दोनों भाइयों को जेल भी जाना पड़ा। राजू पाल की हत्या के बाद सिटी वेस्ट सीट पर दूसरा उपचुनाव हुआ और तत्कालीन मुलायम सरकार ने इसे अपनी प्रतिष्ठा से जोड़कर दिया और सरकारी मशीनरी की मदद से अशरफ विधायक चुन लिया गया। और इस सीट से साल 2007 के चुनाव में अशरफ, 2012 में अतीक को हार का सामना भी करना पड़ा। राजू पाल की हत्या के आरोप अतीक के गले की ऐसी फांस बन गई जिससे वह आज तक नहीं उबर सका। वह उसके लिए नासूर बन चुका है और अब मिट्टी में मिलने के कगार पर भी पहुँच चुका है। और आप देखिए 2017 से जब से योगी आदित्यनाथ की सरकार आई हुई है और बुरे दिन माफियाओं के आप देखिए शुरू हो गए। अतीक ने साल 2009 के लोकसभा चुनाव में प्रतापगढ़ से अपना दल के टिकट, 2014 में श्रावस्ती से समाजवादी पार्टी के टिकट, 2018 में फूलपुर सीट से उपचुनाव में आजाद उम्मीदवार के रूप में, 2019 में निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर वाराणसी सीट से पीएम मोदी के खिलाफ लोकसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन सभी जगह उसे करारी हार का सामना करना पड़ा। श्रावस्ती को छोड़कर लोकसभा की बाकी तीनों चुनाव में उसकी जमानत तक जब्त हो गई थी। और अहम अतीक अहमद ने खड़ा किया अरबों का साम्राज्य। और ऐसा नहीं कि सफेद फोश बनने के बाद अतीक ने काली करतूतों से तौबा कर ली हो, बल्कि यह कहा जा सकता है कि वक्त के साथ उसके अपराधों की संख्या बढ़ती चली गई और उसने सियासत को ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। हत्या, जानलेवा हमले, डकैती, अपहरण जैसी वारदातों को वारदातों को वारदातों को अंजाम देता रहा और सियासत में स्थापित होने के बाद उसने संगठित अपराधों पर ज़्यादा फोकस किया और आपराधिक घटनाओं के बजाय अपना आर्थिक साम्राज्य मजबूत करने में लग गया। तमाम बेनामी संपत्तियां बनाई, करीबियों के नाम अरबों खरबों के ठेके लिए, बाद में कमीशन लेकर उन्हें दूसरों को दे दिया। देश के तकरीबन एक दर्जन राज्यों में अतीक का कारोबार फैला हुआ है और उसकी नामी और बेनामी संपत्तियां हैं। रियल एस्टेट के, रेलवे के, स्क्रैप के कारोबार के अलावा उसके आमदनी का सबसे बड़ा जरिया अरबों खरबों के ठेके लेने का है और ठेके के कई काम वह अपने लोगों से कराता है, तो साथ ही तमाम ठेके कुछ कमीशन लेकर दूसरों को ट्रांसफर कर देता है। रंगदारी वसूली, गुंडा टैक्स से भी उसने अरबों रुपए कमाए हैं। या आप देखिए उन्नीस सौ पंचानवे में लखनऊ के चर्चित स्टेट गेस्ट हाउस कांड में भी अतीक का नाम उछला था। अतीक ने सफेद पोश बनने का किस तरह दुरुपयोग किया, इसका अंदाजा आप देखेंगे इसी से लगाया जा सकता है कि उसके खिलाफ नब्बे फीसदी से ज्यादा मुकदमे जनप्रतिनिधि बनने के बाद ही दर्ज हुए हैं। और कभी महंगी गाड़ियों के काफिले तो कभी घोड़े पर सवार होकर असला असलाधारियों की फौज के साथ जब वह सड़कों पर चलता था तो फिल्मों के डॉन सरीखा नजर आता था और संगठित अपराधों को अंजाम देने और खुद को आर्थिक तौर पर मजबूत करने की वजह से उसे माफिया कहा जाने लगा। और अतीक अहमद के गुनाहों का बही खाता अगर आप देखें तो Atiq Ahmed inter state gang का संचालक है और उसके गैंग का नंबर I S दो सौ सत्ताईस है। उसके गैंग में 121 एक्टिव मेंबर हैं और गैंग के पास असलों की का जखीरा है और प्रयागराज पुलिस ने उसकी हिस्ट्री सीट भी खोल रखी है। शहर के खुल्लाबाद थाने में उसकी हिस्ट्री सीट का नंबर कितना है, तिरपन ए है। और अतीक के खिलाफ अब तक करीब ढाई सौ मुकदमे दर्ज हो चुके हैं और इनमें मायावती राज में एक ही दिन में दर्ज किए गए सौ से ज्यादा मुकदमे भी शामिल हैं और जिन्हें हाईकोर्ट के आदेश पर बाद में स्पंज कर दिया गया था। उसके खिलाफ दर्ज आपराधिक मुकदमों की संख्या अब बढ़कर एक सौ एक हो गई है और बड़ी संख्या में उसके मुकदमे वापस भी लिए जा चुके हैं, जबकि सबूतों गवाहों के आभार आधार अभाव में तमाम मुकदमों में वह बरी भी हो चुका है। अभी तक उसे किसी भी मुकदमे में सजा नहीं मिल सकी है और मौजूदा समय में उसके खिलाफ अंठावन मुकदमे एक्टिव हैं। इनमें से पचास के करीब मुकदमे कोर्ट में पेंडिंग हैं, जबकि बाकी मामले अभी जांच पूरी नहीं हो सकी है। और हमारे देश में न्यायिक प्रक्रिया बहुत धीमी है, ये तो आप लोग भी जानते हैं। अतीक अहमद को माफिया बाहुबली डॉन यूं नहीं कहा जाता है। सख्त सरकार और जेल में रहने के बाद उसके जुर्म का सिक्का चलता रहता है और जेल की सलाखों के पीछे से भी अपनी सल्तनत चलाने में माहिर है। देवरिया जेल में कैद रहते हुए उसने न सिर्फ लखनऊ के एक कारोबारी का अपहरण कर उसे जेल बुलवाया, बल्कि वह उसकी पिटाई कर उसका वीडियो भी सिर्फ इसलिए वायरल किया ताकि बाहर उसके नाम की दहशत बनी रहे। और इसी तरह उसने प्रयागराज के कारोबारी का भी अपहरण करा कर उसे जेल बुलवाया और खुद उसकी पिटाई भी की थी। आप सोचिए, जेल में बैठकर आप देखिए।
और उमेश पाल शूट आउट केस में वारदात को अंजाम देने वाले एक शूटर के चेहरे पर नकाब नहीं लगा था। अतीक के बेटे असद ने भी पहचान छिपाने की कोस, कोई कोशिश नहीं की थी और शूट आउट को फिल्मी अंदाज में बेखौफ तरीके से सिर्फ इसलिए अंजाम दिया गया ताकि अतीक और उसके गैंग का टेरर फिर से कायम हो सके। और प्रयागराज की shoot out shoot out university के गुर्गों के साथ घुसकर वहां के टीचर्स को सरेआम पिटाई किए जाने के मामले में फरवरी 2017 से वह जेल में भी है। लखनऊ के कारोबारी मोहित अपहरण कांड में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर वह पिछले करीब चार साल से गुजरात की अहमदाबाद जेल में है अतीक। और सुप्रीम कोर्ट ने बेहद तल्ख टिप्पणियों के साथ उसे यूपी से बाहर किसी दूसरे राज्य की जेल में ट्रांसफर किए जाने के आदेश भी दिए थे। और इलाहाबाद हाईकोर्ट अतीक के साथ ही उसके परिवार वालों के मुकदमे की सुनवाई करते हुए तमाम चौंकाने वाली, आप देखेंगे कि क्या चौंकाने वाली टिप्पणियां कर चुका है। हाईकोर्ट के दस जज तो अतीक से जुड़े मुकदमे की सुनवाई से खुद को अलग भी कर चुके थे। आप सोचिए इतना भय। अतीक के परिवार पर कानूनी शिकंजा भी है। अतीक का छोटा भाई पूर्व सपा विधायक अशरफ इन दिनों यूपी की बरेली जेल में है। जुलाई 2020 में वह गिरफ्तार किया गया था और गिरफ्तारी के बाद उसके खिलाफ उसके खिलाफ तैंतीस मुकदमे दर्ज थे। ढाई सालों से जेल में रह रहा। उस पर आप देखिए उन्नीस और आपराधिक केस दर्ज हुए हैं। मुकदमों की संख्या अब बढ़कर बावन हो गई है। अशरफ पर कई सालों तक एक लाख रुपए का इनाम घोषित था। दो नाबालिग छोटे बेटों को छोड़कर अतीक के बाकी तीनों बेटों के खिलाफ भी क्रिमिनल केस दर्ज है। सबसे बेटा, सबसे बड़ा बेटा उमर लखनऊ तो दूसरे नंबर का अली अहमद प्रयागराज की नैनी सेंट्रल जेल में बंद है। और सीबीआई द्वारा दो लाख रुपए का इनाम घोषित किए जाने के बाद बड़े बेटे उमर ने लखनऊ में सरेंडर किया था। और दूसरे नंबर के बेटे अली ने पांच करोड़ रुपए की रंगदारी मांगने के मामले में पिछले साल जुलाई महीने में प्रयागराज कोर्ट में सरेंडर किया था। तीसरा बेटा Asad Umesh Pal shoot out case में मोस्ट वांटेड है, उस पर ढाई लाख रुपए का इनाम रखा गया है। और सीबीआई की बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात होती है, ठीक है, तो इसके बारे में याद रखा करिएगा। एजेंसी है ना, आप लोग कहते हैं सीबीआई जांच करेगी, सीबीआई ने अरेस्ट किया है। इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और माफिया अतीक अहमद इतना शातिर दिमाग का है कि वह सिस्टम को खरीद लेने और आतंक फैलाकर दबाने में यकीन रखता। अतीक के खिलाफ तमाम कार्रवाइयां करने वाली यूपी पुलिस के पूर्व आईजी रिटायर्ड आईपीएस अफसर लाल सी लालजी शुक्ल का साफ तौर पर कहना है कि पुलिस और दूसरे महकमों के तमाम लोगों ने कभी अतीक को मोहरे की तरह इस्तेमाल किया, जो कभी उससे मिलने वाले उपहारों की लालच उसके इशारों पर नाचते रहे। और सरकारी तंत्र की मिली भगत और मेहरबानी के चलते ही उसने अरबों का साम्राज्य खड़ा कर लिया। गुनाहों की दुनिया का बेताज बादशाह बन गया और देश विधानसभा से लेकर देश की संसद में पहुंचकर माननीय बन गया। लालजी शुक्ल के मुताबिक अपनी राह में रुकावट बनने वाले किसी भी शख्स को उसने नहीं छोड़ा है। चांद बाबा से लेकर उमेश पाल तक सबका एक ही अंजाम कराया। और उनका कहना है कि जिन लोगों पर अतीक जैसे खतरनाक माफिया पर शिकंजा कसने की जिम्मेदारी थी, वह उसका बचाव करते थे। सरकारी मशीनरी से लेकर सियासी पार्टियों ने भी उसे आज इस मकाम तक पहुंचा दिया है, संरक्षण मिला रहा है। अब जैसा कि आपको बताया ना कि 2017 में विधानसभा चुनाव होते हैं उत्तर प्रदेश में, और बीजेपी का भारी बहुमत मिलता है, योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बनते हैं। और योगी राज में अतीक और उसके गुर्गों के साथ ही तमाम कार्य करीबियों के खिलाफ भी बड़ी कार्रवाई की गई और उसकी कमर तोड़ दी, लेकिन गुनाहों की दुनिया का खात्मा होना अभी पूरी तरह बाकी है। उमेश पाल शूटआउट केस के बाद जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक योगी राज में माफिया अतीक के गैंग पर कुल दो एक सौ चवालीस कार्रवाइयां की गई हैं। गैंग से जुड़े एक सौ जुड़े चौदह लोगों की गिरफ्तारियां हुई हैं और बाईस करीबियों की हिस्ट्री शीट खोली गई है। चौदह लोगों के खिलाफ गुंडा एक्ट की कार्रवाई की गई है और अड़सठ शस्त्र लाइसेंस रद्द किए गए। दो लोगों को जिला बदल के किया गया गया किया गया है। और आप देखें गैंगस्टर गैंगस्टर एक्ट के 415 करोड़ की संपत्ति जब्त की गई है तहत और सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए का अवैध संपत्तियों का ध्वस्तीकरण किया गया है। इसके अलावा ठेके, टेंडर और दूसरे अवैध का कामों पर 1200 करोड़ रुपए से ज्यादा की चोट की गई है। अतीक की कुल मिलाकर आप देखेंगे तीन हजार कितना दो हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए की आर्थिक चोट अभी तक दी गई है। हाल हालांकि जानकारों का ये भी दावा है कि दो अरब से ज्यादा की आर्थिक चोट के बावजूद उसके साम्राज्य पर कोई खास असर नहीं पड़ा है। उसके खिलाफ ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का भी केस दर्ज कर रखा है। मनी लॉन्ड्रिंग कहने का मतलब होता है कि गैर कानूनी तरीके से आय करना। ईडी यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, प्रवर्तन निदेशालय के बारे में आप लोगों ने सुना है ना, उसी की बात होती है। और इसकी स्थापना की अगर हम बात करें तो एक मई उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। काली कमाई को लेकर माफियाओं की के कई करीबी ईडी के रडार पर हैं। तमाम मामलों में गैंग के कई सदस्यों की जमानत कोर्ट ने से निरस्त कराई जा रही है। शहर के लोकरगंज इलाके में अतीक के कब्जे से खाली कराई गई जमीन पर गरीबों के लिए बेहद कम कीमत पर फ्लैट बनाए जा रहे हैं। हालांकि इन सारी कवायदों के बावजूद माफिया की दहशत की दुनिया अभी पूरी तरह से खात्मा नहीं हो सका। और आप देखते हैं योगी आदित्यनाथ ने अभी हाल ही में विधानसभा में ये कहा भी था कि हम मिट्टी में गाड़ देंगे, ये कर देंगे। चलिए तो चल रहा है, क्या होता है तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आप सोचिए कि एक समय जो जिससे पूरा क्षेत्र डरता था, आज वो आप देखिए अदालतों में अपनी जान को खतरा बताते हुए दुनिया भर की आप देखिए सिफारिश करवाने की कोशिश कर रहा है। तो समय की कीमत है किस तरह से पलट जाती है, क्या हो जाता है।